नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निकाली गई 58,000 पदों पर gram panchayat sahayak और डाटा एंट्री ऑपरेटर की भर्ती को लेकर सरकार की तरफ से एक बड़ी खबर निकलकर आ रही है। जन दोस्तों हाईकोर्ट द्वारा क्या फैसला लिया गया है उसके बारे में आपको यहाँ पे जानकारी दी जाएगी और साथ ही दोस्तों किन व्यक्तियों को यहाँ पे झटका लगने वाला है, किन आवेदकों को यहाँ पे झटका लगने वाला है उसकी जानकारी आपको दी जाएगी और साथ ही योगी सरकार द्वारा क्या नया फैसला लिया गया है उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। साथ ही दोस्तों जो नए युवक हैं, जो नए आवेदन करने वाले युवक हैं दोस्तों, उनके लिए क्या यहाँ पे खबर है, क्या वे यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाएंगे? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों दो पहलू है, आपको बता दें। एक तो दोस्तों कि जो ऑलरेडी पहले से gram panchayat के लिए कार्य कर रहे हैं क्या उन्हें को सिलेक्शन किया जाएगा, या फिर दोस्तों जो नए आवेदक है जो gram panchayat में कार्य नहीं कर रहे, जिन्होंने आवेदन किया हुआ है, आवेदन करने वाले हैं, क्या दोस्तों उनको भी इसमें शामिल किया जाएगा? आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है क्योंकि हाईकोर्ट द्वारा नया फैसला आया है दोस्तों, जिसकी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको लेकर चलते हैं खबर की ओर। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेगा दोस्तों, ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जान सकें, क्योंकि यहाँ पे आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। साथ ही दोस्तों यह जो भर्ती है इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया कब से शुरू होने वाली है उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी और कौन-कौन व्यक्ति इसके इस भर्ती से वंचित रहने वाले हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। दोस्तों चलिए हम चलते हैं सीधे खबर की ओर। ग्राम पंचायतों में panchayat sahayak bharti पर हाईकोर्ट के फैसले से रोजगार सेवकों की उम्मीदें जाग गई है। कोर्ट ने सरकार से एक सप्ताह के अंदर जवाब मांगा है और रोजगार सेवकों को की याचिका पर ही यह आदेश हुआ है। यहाँ पे बताया गया है कि जिले में रोजगार सेवक पिछले काफी समय से पंचायत सहायकों की भर्ती पर सवाल उठा रहे हैं और इसकी मांग थी कि पंचायत सहायकों की जगह रोजगार सेवकों का समायोजन किया गया और वह पिछले काफी समय से लगातार पंचायतों में काम कर रहे हैं। यह दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है जिलों में जो पहले से ही रोजगार कर रहे हैं, यानी कि जो व्यक्ति पहले से ही लगे हुए हैं पंचायत सहायक के, के लिए दोस्तों उनकी मांग है कि उनको इस स्थान पर रखा जाए, यानी कि दोस्तों जो पहले से ही gram panchayat के लिए कार्य कर रहे हैं उनको पंचायत सहायिका के स्थान पर रखा जाए। अब दोस्तों आगे क्या जानकारी है वह भी आप यहाँ पे जान लीजिए। दोस्तों सचिवों का भार कम करने के लिए निकाली गई थी यह भर्ती। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि पिछले दिनों प्रदेश सरकार ने gram panchayat सचिवों का भार कम करने के लिए पंचायत सहायकों की भर्ती निकालने की घोषणा की थी। हर पंचायत में एक सहायक की भर्ती होनी थी और दोस्तों ऐसे में जिले में कुल आठ सौ सड़सठ पंचायतों में इतने ही पदों पर पंचायत सहायक की भर्ती करने का आदेश जारी भी हुआ था। लेकिन अब दोस्तों हुआ क्या यहाँ पे, अब इस भर्ती को निरस्त कर दिया गया और दोस्तों यह हाई कोर्ट तक पहुंच गई है। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि पंचायत स्तर पर इसके लिए आवेदन भी आने शुरू हो गए थे और दोस्तों जिले में करीब डेढ़ हजार से अधिक आवेदन आ गए थे। यानी दोस्तों जो आप यहाँ पे जान सकते हैं, यानी कि यहाँ पे जो भर्ती होनी थी वह दोस्तों एक जिले में आठ सौ सड़सठ पदों पर भर्ती होनी थी, लेकिन यहाँ पे पहुंच गए आवेदन कितने हो गए यहाँ पे डेढ़ हजार, यानी दोस्तों यहाँ पे पंद्रह सौ आवेदन किए गए, जबकि यहाँ पे केवल आठ सौ सड़सठ ही आवेदन किए जाने थे। इसमें आठ, एक जिले में आठ सौ सड़सठ इसमें जो कार्यकर्ता थे दोस्तों उनको रखा जा, जाना था, लेकिन यहाँ पे पंद्रह सौ अधिक फॉर्म भरे गए। अब दोस्तों आगे जानकारी दी गई है, लेकिन इसी बीच रोजगार सेवकों ने हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। इसमें मांग की गई कि रोजगार सेवकों को ही पंचायत सहायक के पद पर भर्ती किया जाए। यानी दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि जो पहले से ही रोजगार सेवक हैं उनका कहना है कि जो पंचायत सहायक भर्ती निकाली गई है उस पद पर रोजगार सेवकों को ही रखा जाए, नई भर्ती न की जाए। यानी दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि जो भर्ती है, जो नए आवेदन करने वाले व्यक्ति है उनको इसमें सिलेक्ट न किया जाए, केवल और केवल उन्हीं व्यक्तियों को यहाँ पे रखा जाए जो पहले से ही gram panchayat में कार्य कर रहे हैं, रोजगार सेवक हैं। नई भर्ती करने को यहाँ पे कैंसिल कर दिया जाए। यह दोस्तों रोजगार सेवकों की मांग है। अब दोस्तों आपको बता दें आगे यहाँ पे जानकारी दी गई है, रोजगार सेवक पिछले काफ़ी समय से काम कर रहे हैं और ऐसे में उनके अनुभव का भी लाभ उठाया जाए। नई यानी कि दोस्तों जो नई भर्ती है उससे क्या होगा, यहाँ पे आप देख लीजिए, नई भर्ती से भाई भतीजा भाई भतीजा भ्रष्टाचार का रास्ता बनेगा। इनके दोस्तों यहाँ पे जो नई भर्ती कराई जाएगी उसमें जो नए आवेदक हैं उनको रखा जाएगा और जो जिन्हें एक्सपीरियंस है, जो पहले से ही काम करने वाले व्यक्ति हैं उनको यहाँ पे निकाल दिया जाएगा। ये दोस्तों यहाँ पे बताया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अनुभव को बाहर कर दिया जाएगा, यानी कि यहाँ पे साफ बताया गया है कि जो पहले से कार्य कर रहे हैं, जो उन्हें कार्य में अनुभव है उनको बाहर कर दिया जाएगा। और दोस्तों यह याचिका के आधार पर हाई कोर्ट ने हाई कोर्ट ने यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सप्ताह के अंदर सरकार से जवाब मांगा है, यानी कि इसके अभी तक फैसला नहीं आया है। जो फैसला आने वाला है वह 20 अगस्त तक इसका फैसला आने वाला है कि अब भर्ती नई सिरे से शुरू की जाए या फिर दोस्तों इसमें किस प्रकार से चयन होगा, किस प्रकार से इसमें मेरिट लगाई जाएगी, इसमें मेरिट लगाई जाएगी या फिर आपका एग्जाम किया जाएगा, वह दोस्तों 20 अगस्त के बाद ही सरकार द्वारा फैसला लिया जाएगा। अब यहाँ पे बताया गया है कि ऐसे में रोजगार सेवक का जो इस आदेश को अपने पक्ष में माना रहे हैं, यानी दोस्तों ऐसे में जो रोजगार सेवक है इसका जो फैसला है कि जो आदेश आने वाला है वह रोजगार सेवकों के हक में आएगा या फिर दोस्तों जो नई भर्ती है, नए युवा यहाँ पे आवेदन करने वाले हैं या फिर उनके हित में आएगा। वह दोस्तों 20 अगस्त को ही पता चलेगा कि किसके हक में यह फैसला आता है। अब दोस्तों युवाओं को क्या झटका लग सकता है वह भी आप यहाँ पे जान लीजिए। यहाँ पे बताया गया है कि पंचायत सहायक की भर्ती के लिए आवेदन करने वाले युवाओं को झटका लग सकता है। यानी दोस्तों क्या झटका लग सकता है वह भी आप यहाँ पे जान लीजिए। यहाँ पे बताया गया है कि डीपी आर ओ धनंजय जायसवाल ने बताया कि फिलहाल पंचायत स्तर पर आवेदन की प्रक्रिया चल रही थी और दोस्तों अब शासन से जो आदेश मिलेगा उसका शत प्रतिशत पालन करना होगा। दोस्तों अगर फैसला आता है किसके हक में, युवाओं के हक में, तो दोस्तों युवाओं को यहाँ पे आवेदन करने का मौका दिया जाएगा और दोस्तों उनको नौकरी भी दी जाएगी। लेकिन अगर फैसला आता है रोजगार सेवकों के हक में तो दोस्तों जो युवा है, नए आवेदक हैं, उनको दोस्तों इस भर्ती से वंचित रहना पड़ सकता है। तो दोस्तों जो यहाँ पे फैसला आने वाला है वह 20 अगस्त को आएगा और दोस्तों जैसे सरकार द्वारा यहाँ पे कोई फैसला लिया जाता है, हाईकोर्ट द्वारा फैसला लिया जाता है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। अभी तक दोस्तों अभी तक इस पर कोई भी फैसला नहीं लिया गया है, लेकिन सरकार द्वारा जल्द ही फैसला आने वाला है। दोस्तों यहाँ पे जो अंतिम तिथि रखी गई थी इसकी वह सत्रह अगस्त रखी गई थी, यानी कि सत्रह अगस्त तक इसमें ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त होनी थी। और दोस्तों जो यहाँ पे समय रखा गया था यानी कि छः महीने के अंदर इसमें आपका सिलेक्शन भी होना था, आवेदन भी होने थे और दोस्तों आपको नौकरी भी मिल जानी थी, लेकिन बीच में ही यह भर्ती अटक गई है। दोस्तों अब देखते हैं दोस्तों कि बीस अगस्त को क्या फैसला आता है और सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दी जाएगी। दोस्तों अगर आप भी महत्वपूर्ण जानकारी पाना चाहते हैं और सही समय पर सही जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जान सकें। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं दोस्तों आपके लिए सही हो रहा है या फिर गलत हो रहा है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।